कि इंसान के शरीर पर दिये गए तिल से कुछ न कुछ माईने ज़रू निकलते हैं कुछ तिल जन्मी के साथ ही होती है तो कुछ जन्मी के बाद बन जाते हैं सरीर पर छपी गए तिल यो ही नहीं होते हैं ऐसी में आज हम आपको सरीर के अंगों की बनावट निसान और तिल को लेकर कुछ खास जानकाड़ी देने जा रहे हैं धरो दोस्तों दर डिवाइन सोल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ यदि आप चैनल पे पहली बार आये हो तो चैनल को लाइए सेयर और सस्क्राइब करना बिलकुल न भूले साथ ही नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेज करें ताके आप आरे आने वादे ह तुरंद फैसले लेना पसंदे करती हैं इतना ही नहीं ये गुद्धिमान होने के साथ साथ इनके पास पैस्ट भी कोई कभी नहीं होती ये महिलाएं अपना मन पसंद का काम करें या फिर कोई दूसरा अन्य काम करें इन्हें हर प्रकार की सफलता मिलती है फिर वो चाहे उन्दर तका भी प्रतिक पाना जाता है, ऐसी महिलाओं को सोसल मीडिया पर काफी ज़्यादा फॉलोइंग होती है, काफी ज़्यादा फैन फॉलोइंग ऐसे लोगों को होती है, हलांके ये दूसरों के बारे में बात करना ज़्यादा फसंद करती है, यही नहीं जिन महिलाओ महलाओं के होट पर तिल का निजान होता है, वो किसी को भी बड़ी आसानी से अपने दिवाना बना लेती हैं, हर कोई उनके होट खीचा चला जाता है। वो बहुत ही महनती होती है और उने हरेकाड़े में सफलता मिलती है। इसके साथ ही जिन महलाओं के कंधे पर भी तिल का निजान होता है। नाग पर वैसे तो बहुत ही कम लोगों को तिल होता है लेकिन अगर किसी महला के नाग में दाई तरफ तिल होता है तो वो बहुत ही सुन्दर और सभाग्य साली होती है। किसी महिलाओं को संतान का सुप भी मिलता है अगर किसी महिला के नाग के दाई तरफ तिल होता है तुसे माई के पक्षे से पूरा साथ मिलता है जिन लोगों के नाग के अगली हिसे पर यानि की फ्रंट साइड पर तिल होता है वे हर काम में काफी टैलेंटन होते हैं ऐसी महिल आज की यह जानकारी आप सभी को बहुत ही पसंद आई होगी और आप सभी के बहुत ही कामाने वाले हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी और अधुछ जानकारी के साथ पिर से मिलोंगे तब तक के लिए प्यार बड़ा नमस्कार